इस वीडियो के टाइटल और थंबनेल पर आपने बिल्कुल सही पढ़ा। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको BSNL कंपनी के बारे में बताऊंगा, क्योंकि BSNL और रिलायंस जियो का पार्टनरशिप बहुत ही जल्दी यहाँ पर होने वाला है। दोस्तों, इससे पहले bsnl 4G launch के लिए मेनली कुछ कंपनी के ऊपर डिपेंडेंट थे। आपको पता है BSNL भारत के अंदर जो अपने 4G services को यहाँ पर लॉन्च करने जा रहे हैं वो बिल्कुल मेड इन इंडिया होना होगा गवर्नमेंट की तरफ से, ऐसे इंस्ट्रक्शन जो यहाँ पर BSNL को दिया गया है। तो वैसे एक टाइम के अंदर BSNL जो है वो mainly TCS, Tata consultancy services, Tejas network और सी डॉट के ऊपर भरोसा किया था अपने इक्विपमेंट्स को देने के लिए, जो ऑब्वियसली डिले हो चुका है। आपको पता है 15 अगस्त 2022 के अंदर BSNL को अपने 4G services को लॉन्च करना था, लेकिन वो कर नहीं पाए। और अभी के टाइम के अंदर मेनली फर्स्ट वीक ऑफ जनवरी के अंदर BSNL अपने 4G services को लॉन्च करेंगे। तो अभी के टाइम के अंदर BSNL का सबसे बड़ा प्रायोरिटी जो है अपने 4G services को लॉन्च करना। गवर्नमेंट की तरफ से BSNL के ऊपर एक लाख पैंसठ हज़ार करोड़ रुपए इन्फ्यूज़ किया गया है ताकि BSNL जल्दी से जल्दी अपने 4G services को लॉन्च करे। तो वैसे एक टाइम के अंदर BSNL ये सारे कंपनी को छोड़कर, मतलब TCS, Tejas network, C dot और भी बहुत सारे ऐसे लोकल वेंडर्स है जिन्हें छोड़कर वो मेनली रिलायंस जियो के साथ पार्टनरशिप करने जा रहे हैं अपने 4G और 5G services को लॉन्च करने के लिए। तो इसके बारे में क्या कुछ अपडेट जो वो हमारे पास निकल के आ रहे हैं पूरा डिटेल्स बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। तो अगर आपको इसके बारे में जानना है, bsnl 4G launch के बारे में जानना है तो वीडियो को आखिर तक जरूर देखिए। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा अनाउंसमेंट, आपके चैनल Tech Scan पर चल रहा है एक Iphone 12 का गिव अवे। अगर आपको गिव अवे के अंदर पार्टिसिपेट करना है तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर पहला लिंक आपको गिव अवे वाले वीडियो का लिंक मिल जाएंगे। वीडियो को देखो, टर्म्स एंड कंडीशन को फॉलो करो और सिर्फ एक महीने के अंदर हो सकता है एक ब्रांड न्यू Iphone 12 आपका। चलिए वीडियो के अंदर आगे बढ़ते हैं। दोस्तों, भारत के अंदर रिलायंस जियो जो एक इंडियन कंपनी है और रिलायंस जियो अपने 4G core network को सेटअप करने के लिए पूरे तरीके से इंडिजीनियस EPC को यहाँ पर यूज किया है, जो मेनली 4G core network को मैन्युफैक्चर करते हैं। दोस्तों, BSNL को जो है वो अपने 4G network जो वो कम्प्लीटली इंडिजीनियस चाहिए, मतलब सॉफ्टवेयर जो वो भारत के अंदर बना हुआ, जो हार्डवेयर और इक्विपमेंट लगेंगे वो भी भारत के अंदर जो कंपनीज है वो यहाँ पर प्रोवाइड करेंगे, जो ऑलरेडी रिलायंस जियो अचीव कर चुका है। हालांकि रिलायंस जियो खुद के लिए अपने जो EPC वो यहाँ पर डेवलप किया है, लेकिन BSNL का ये कहना है कि रिलायंस जियो के साथ मेनली BSNL पार्टनरशिप करके रिलायंस जियो के द्वारा क्रिएटेड EPC को BSNL यहाँ पर ले लेंगे। इसके पीछे का जो मेन कारण है कि BSNL का जो ओवरऑल कॉस्ट है वो काफ़ी कम हो रहा है अगर वो रिलायंस जियो के साथ जाते हैं। देखिए, TCS कंपनी मतलब टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज के साथ BSNL जो पार्टनरशिप किया है उसके अंदर टोटल जो इक्विपमेंट का कॉस्ट है वो बीस हज़ार करोड़ रुपए से कम में बिल्कुल भी नहीं हो रहा है। लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से जो पैसे BSNL को एलोकेट किया गया है अपने 4G services को लॉन्च करने के लिए, मैक्स टू मैक्स BSNL यहाँ पर सत्रह हज़ार एक सौ तिहत्तर करोड़ रुपए जो वो खर्च कर सकते हैं, जो डेफिनेटली BSNL का जो बजट है उससे काफ़ी महंगा ही पड़ रहा है अगर वो बिल्कुल पूरे तरीके से TCS, C dot या तेजस नेटवर्क के पास से अपने इक्विपमेंट्स को यहाँ पर लेते हैं। तो वैसे एक टाइम के अंदर अगर वो रिलायंस जियो के साथ जाते हैं तो उनके जो ओवरऑल खर्चे वो काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएंगे।
रिलायंस जियो भारत के अंदर अपने 5G services को लॉन्च कर रहे हैं और लॉन्च करने का मतलब ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि रिलायंस जियो अपने 4G segment को भारत के अंदर बंद कर देंगे। 2030 2035 तक 4G relevant रहेंगे और लोग 4G को यूज़ करेंगे। तो रिलायंस जियो खुद के लिए भी अपने इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर करेंगे जो बिल्कुल इंडिजीनियस वे से करेंगे और BSNL के लिए भी वो मेनली अपने जो इक्विपमेंट्स है वो यहाँ पर प्रोवाइड कर सकते हैं। दोस्तों BSNL को ऑलमोस्ट एक लाख मोबाइल टावर्स इमीडिएटली चाहिए अपने 4G service को डिप्लॉय करने के लिए। BSNL के हाथ में मेन जो चीज़ है कि BSNL को और टाइम नहीं मिलेंगे, मतलब BSNL को इमीडिएट बेसिस पर अपने 4G services को लॉन्च करना है। और रिलायंस जियो की तरफ से ये जो ईपीसी को दिया जाएगा ये मेनली 4G, उसी के साथ ये 5G upgradable भी होंगे, मतलब बहुत ही आराम से उसी 4G service को 5G पर अपग्रेड भी कर सकते हैं। आपको पता है रिलायंस जियो पहले से मार्केटिंग कर रहा था कि उनका जो नेटवर्क है फाइव जी रेडी नेटवर्क है, लेकिन रिलायंस जियो जो फाइव जी सर्विस यहाँ पर लॉन्च किया वो कंप्लीटली फाइव जी मॉडम्स को यूज़ किया। मतलब पहले जो फाइव जी रेडी नेटवर्क है उस नेटवर्क का किसी भी तरीके से इस्तेमाल जो वो रिलायंस जियो यहाँ पर नहीं किया, तो उस चीज़ को वो BSNL को दे सकते हैं। वहाँ पर से जियो का भी काफ़ी ज़्यादा इनकम हो जाएंगे और BSNL जो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रगलिंग कंपनी है उनको मेनली फोर जी और फाइव जी का सपोर्ट जो यहाँ पर मिल जाएंगे। भारत के अंदर और भी बहुत सारे कंपनी है, जैसे एल एंड टी कंपनी है, मावेनिर कंपनी है, तो ये सारे कंपनी के पास से BSNL अपने इक्विपमेंट्स को ले सकते थे, क्योंकि इससे पहले ये सारे कंपनी BSNL को प्रूफ ऑफ कॉन्सेप्ट जो है वो ऑलरेडी दे चुका था। लेकिन ये सारे कंपनी इक्विपमेंट मैन्युफैक्चर करने के लिए अपने टाइमिंग को जो है वो अठारह महीने पीछे कर लिया है। मतलब अभी के टाइम के अंदर मेनली इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर ये सारे कंपनी नहीं जाएंगे, ये कंपनी आने वाले अठारह महीने के बाद जो है वो मेनली मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर जाएंगे। तो वैसे एक टाइम के अंदर BSNL के पास इतना टाइम नहीं है, वरना ये मावेनिर जैसे कंपनी के साथ जा सकते थे जो काफ़ी अच्छे टेक्नोलॉजी जो वो यहाँ पर डेवलप करते हैं। तो BSNL के पास एकमात्र रिलायंस जो ही एकमात्र उपाय है जो BSNL को इस मुसीबत से बचा सकते हैं। और मेरे ख्याल से ये डील जो है वो काफ़ी जल्दी कंप्लीट होने, होने वाला है, क्योंकि BSNL काफ़ी ज़्यादा डेस्परेट हो चुका है, गवर्नमेंट की तरफ से काफ़ी प्रेशर है BSNL के ऊपर, एक huge amount of money infuse किया है, एक लाख चौंसठ हज़ार करोड़ रुपए BSNL के ऊपर इन्फ्यूज़ किया है, तो ये छोड़ने नहीं वाले हैं। तो यही सारा अपडेट्स हमारे पास निकल के आ रहा था, बहुत ही ज़बरदस्त अपडेट जो वो हमारे पास निकल के आ रहा था, छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आए, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को SBSCRIBE करके पास में बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसे कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।